Hello friends, welcome to Radhika's kitchen. आज हम बनाएँगे किड्स की फेवरेट डिश pasta. आज मैं बनाऊँगी white sauce pasta cafe style. तो चलिए देखते हैं रेसिपी। मैंने लिया है दो कप penne pasta. आप कोई भी प्रकार का pasta ले सकते हैं। लिया है दो कप दूध, एक बड़ा प्याज कटा हुआ, एक शिमला मिर्च कटी हुई, एक टमाटर कटा हुआ, एक टीस्पून लहसुन, एक टीस्पून शक्कर, नमक, काली मिर्च पाउडर, चीज़, मैदा, बटर, ओरिगेनो, चिली फ्लेक्स। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने एक पतीले में पानी को गर्म करने रख दिया है। इसमें उबाल आना चालू हो गया है। जब उबाल आना चालू हो जाए, इसमें डालेंगे हम करीबन एक टीस्पून नमक। अब इसमें डालेंगे तेल। एक से दो टीस्पून तेल डालना है। और अब इसमें डालेंगे pasta. तेल डालने से pasta चिपकेगा नहीं, खुला खुला बनेगा। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे पकने के लिए दूसरे बर्नर पर रख देंगे। एक तरफ मैंने लिया है पैन, उसमें लिया है एक टीस्पून बटर। इसे थोड़ा सा पिघला कर अब इसमें डालेंगे हमारे प्याज। प्याज के मैंने बड़े टुकड़े कर कर उसकी कलियाँ अलग की है। इसे अच्छे से सौते करना है। इसका रंग बदल गया है। अब इसमें डालेंगे शिमला मिर्च। इसे भी अच्छे से सौते करना है, हमें इसे पकाना नहीं है। इसमें डालेंगे टमाटर। ये सब्जियां थोड़ी करारी होनी चाहिए। अब डालेंगे स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारी सब्जियां अच्छे से सौते हो चुकी हैं। pasta हमारा लगभग पक चुका है। इसे हमें पूरी तरह से नहीं पकाना है, बस अस्सी प्रतिशत तक ये पकना चाहिए। अब इसे छान लेंगे। इसका पूरा पानी मैंने निकाल दिया है।
सब्जियों को बाजू में रख देते हैं और अब बनाते हैं वाइट सॉस।
मैंने ली है एक कढ़ाई, इसमें लेंगे बटर। बटर में डालेंगे थोड़ा सा तेल ताकि बटर जले नहीं। इसे पिघला लेंगे।
अब इसमें डालेंगे लहसुन। अब लहसुन को हमें अच्छी तरह से भुनना है, जब तक ये हल्का गुलाबी हो जाए। अब इसमें डालेंगे मैदा। हमें मैदे को भी अच्छी तरह से भुनना है, जब तक कि इसका रंग ना बदल जाए, हल्का गुलाबी ना हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम दूध। दूध को थोड़ा चला लेंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक ये ज़रा गाढ़ा और क्रीमी ना बन जाए। देखिए इस तरह से। अब इसमें डालेंगे शक्कर, काली मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे हम ओरिगेनो। ये आसानी से आपको कहीं भी मिल जाएगा। अब डालेंगे चिली फ्लेक्स और इसे एक बार मिला लेंगे। ये अच्छे से मिला लिया। अब इसमें हमने सौते की हुई सब्जियां डालनी है। इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये सब्जियां मैंने हल्की करारी रखी थी। अब इसमें डालेंगे pasta और इसे अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें डालेंगे नमक और इसे वापस एक बार मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इस पर ढक्कन रखकर हमें इसे पाँच से दस मिनट पकाना है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा चीज़ और इसे फिर से एक बार मिला लेंगे और इसे और दो मिनट के लिए हमें ढककर पकाना है। पक चुका है, चीज़ पिघल चुका है। देखिए ये काफ़ी चीज़ी और क्रीमी दिख रहा है। अब इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इस पे थोड़ा सा चीज़ गार्निश कर लेंगे। pasta खाने के लिए तैयार है।